नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब बढ़िया है। देखो, अभी दिनों दिन धूप बढ़ता ही जा रहा है। धूप के टाइम अपने अपने पास जो भी एरिया, जो भी लोकेशन पे जा रहे हो, ड्रिंकिंग वाटर का साथ पे रखिए, पीने के लिए पानी साथ पे रखिए। और डस्ट जो जगह बहुत ज़्यादा उड़ रहा है, डस्ट की एरिया में मास्क थोड़ा यूज कीजिए, ठीक है ना। और अपना जो भी ये लोडिंग अनलोडिंग एक्टिविटी है, मटेरियल shifting है, लोडिंग अनलोडिंग एक्टिविटी है, मेनली आप लोग जो, जो कर रहे हैं इसमें बहुत सी जगह में मैं देख रहा हूँ बहुत मिस्टेक कर रहे हो आप लोग। मतलब छोटा छोटा गलती हो जो आपको भी समझ में आता है कि ये नहीं करना चाहिए, वही बार बार दोहराते जा रहे हो, ये क्यों कर रहे हो? देखिए, कुछ चीज़ जो होता है, मतलब ऐसा नहीं है कि वो चीज़ आप आप नहीं जानते इसलिए वो मिस्टेक कर रहे हो। कुछ चीज़ होता है लापरवाही से होता है। लापरवाही अगर ज़िंदगी में करोगे कभी ना कभी आपको भुगतान करना पड़ेगा, ठीक है। लापरवाही छोड़िए और सही से ज्ञान लेके कैसे काम किया जाना चाहिए, कैसा होना चाहिए, वैसा करिए, ठीक है ना। अपना जैसे कि मेनली लोडिंग अनलोडिंग एक्टिविटी है, सबसे खतरा और डेंजर जोन का एक्टिविटी है। और कुछ जो, जो भी चीज़ काम चल रहा है साइड में, उसमें इतना डेंजर नहीं है जितना लोडिंग अनलोडिंग में है। थोड़ा सा मिस्टेक हो, मटेरियल ऊपर गिर सकता है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे कितना हैवी हैवी सब मशीनरी यूज हो रहा है, है ना। जो भी क्रेन है, हाइड्रा है, ये सब जो भी हैवी वेहिकल है, ये डायरेक्ट इंसिडेंट करवा सकता है। अगर थोड़ा सा भी अनबैलेंस हुआ, मतलब इनप्रॉपर तरीका से किया, सेफ्टी गाइडलाइन को बाईपास किया, तो इंसिडेंट होना श्योर है। इसमें जैसे कि आप कोई भी ऊपर काम कर रहे हो या कुछ लोडिंग अनलोडिंग एक्टिविटी है, पूरा मतलब ऊपर से गाड़ी में ट्रेलर में मटेरियल है, उस टाइम अगर थोड़ा सा भी बाई मिस्टेक किया तो पूरा मटेरियल अपने ऊपर आ जाएगा और वहाँ पे फैटल नहीं तो पूरा सीवियर मेजर इंसिडेंट होने का चांस रहता है। पहले जान लीजिए, ठीक है ना, पहले जान लीजिए इसमें खतरा क्या क्या है। आप जो कर रहे हैं ये बड़ा डेंजर जोन एक्टिविटी है और ये मतलब इतना इजीली मत समझिए कि आ रहे काम हो रहा है चला जा रहा है। इसमें पहले देखिए खतरा क्या क्या है। हाँ, अगर आप खतरा को नहीं समझेंगे, उसके लिए आप सीरियसली नहीं काम करेंगे तो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कभी ना कभी ये इंसिडेंट होकर ही रहेगा, ठीक है। हम घर से जैसे आए हैं, हम सोच रहे ऐसा ही आप जाए घर पे, और हमारा जो यहाँ पे टीम काम कर रहा है, पूरा प्लांट के जो भी आपके ऊपर है सीनियर और मतलब जो भी यहाँ पे सुपरवाइज़र है, इंजीनियर है, चाहे हम सेफ्टी ऑफिसर है, क्लाइंट से हो, चाहे एजेंसी हो, हर कोई चाहता है आप लोग सेफली तरीका से आए, सेफली तरीका से जाए, सेफली काम कीजिए, ठीक है।
तो इसमें जो मेनली हजार्ड्स है, जैसे कि कोई लोड है, सस्पेंडेड लोड है, सस्पेंडेड लोड के नीचे कभी नहीं जाने का, ये एक हजार्ड्स है। हजार्ड्स इसमें बहुत सारा है, जैसे कि क्रेन कोलैप्स हो जाना, फॉल ऑफ लोड, कोई भी लोड किया है मटेरियल ऊपर है वो फॉल कर जाना, गिर जाना, डैमेज टूल एंड tackles आजकल बहुत यूज हो रहा है, इसको अवॉइड कीजिए। कोई भी डैमेज एंड टूल टैकल है उसको साइड कीजिए पहले आप। इम्प्रॉपर सिग्नलिंग, कभी भी सिग्नल दे रहे हो तो दो तीन आदमी मिल के दे रहे हो, कोई बोल रहा है ऊपर, कोई बोल रहा है नीचे, कोई साइड, एक आदमी सिग्नल देने का है ना, और प्रॉपर तरीका से सिग्नल सिग्नल करने का, मतलब जो भी है operator को समझ में आना चाहिए। उसके बाद जो भी एरिया में आप काम कर रहे हैं उसमें ग्राउंड लेवल पहले चेक कीजिए, ग्राउंड लेवल सही है कि नहीं है। कोई भी क्रेन हो, हाइड्रा हो, ट्रेलर हो, अगर ग्राउंड लेवल पे हो तो भी सिक्योरली तरीका से हम काम कर सकते हैं। उसके बाद कहाँ पे भी अगर लोडिंग अनलोडिंग एक्टिविटी है, देखिए उधर आसपास जहाँ पे अपन क्रेन लेके जा रहे हैं या जहाँ पे पोजीशन बना रहे हैं क्रेन के लिए, वहाँ पे कोई स्ट्रक्चर तो नहीं है, अगर ओवरहेड पावर लाइंस तो नहीं है, ये सब चेक कीजिए, ठीक है। ये बड़ा खतरा रहता है लोडिंग और लोडिंग में। उसके बाद क्रेन का जो भी जो भी क्रेन एक्टिविटी उधर कर रहा है उसका मैकेनिकल कुछ भी डिफ़ॉल्ट हो जाए, मैकेनिकल फेलियर हो सकता है। इससे पहले कोई भी क्रेन उधर लेके जाने से पहले उसको इंस्पेक्शन कीजिए, ठीक है। क्रेन का TPI होना चाहिए, थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन होना चाहिए, उसका वैलिड TPI होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कभी TPI किया था उसका डेट एक्सपायर हो गया हो, पहले TPI चेक कीजिए। इम्प्रॉपर Rigging, Rigging सही से नहीं हो रहा है, जैसे कि सीलिंग का या डी डी सेकल का हो गया, ओ सकल का हो गया, कौन सा मटेरियल जा रहा है, कितना सीलिंग लगेगा, मतलब वो प्रॉपरली ज्ञान होना चाहिए। सीलिंग डैमेज है क्या, वो सब चेक करना है। जैसे अपना जो सीलिंग यूज कर रहा है अभी, जैसे सोलह का सीलिंग है, सोलह का सीलिंग में कितना मटेरियल, कितना टन का मटेरियल ले सकते हैं, कितना उसका कैपेसिटी है, उन्नीस का है, उसका कैपेसिटी कितना है, ये रिगर को पहले ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कोई भी सीलिंग बेल्ट, कोई भी वेब सीलिंग को आप कहाँ पे भी फिट कर दे रहे हो, ठीक है। ये पहले ज्ञान ले लो, कौन सा सीलिंग कितना में लगता है, कहाँ पे कौन लग रहा है, ये भी आपका सुपरवाइजर है ऑब्जर्विंग कर रहा है, अगर पता नहीं है तो सुपरवाइजर से पता कर लीजिए, ठीक है। और आपका जो भी उधर वेहिकल है, गाड़ी है, वो बहुत स्पीड लेवल में जा रहा है, कोई भी operator हो या ट्रेलर हो, हाई हाई स्पीड जा रहा है। एक तो ओवरलोड कर रहे हो, दूसरा हाई स्पीड है। ये अगर नेक्स्ट टाइम देखेंगे तो ये हम मतलब अभी पेनल्टी करेंगे नहीं तो और कुछ जो भी हमारा द्वारा हो सकता है वो कुछ करेंगे।
ठीक है ना। कभी भी ओवरलोड गाड़ी में नहीं होना चाहिए। जो एक बार मटेरियल शिफ्टिंग करने के लिए आप सोच रहे हो, अगर ओवरलोड हो रहा है दूसरा बार लीजिए, उसमें क्या प्रॉब्लम है। गाड़ी में ओवरलोड नहीं होना चाहिए, ठीक है। और कंट्रोल, कोई भी गाड़ी या ट्रेलर है उसको स्पीड लिमिट का आप थोड़ा पता कीजिए, कहाँ पे भी कितना भी स्पीड पे, ये प्लांट है बाबा, इतना स्पीड इधर स्पीड लिमिट क्या है ट्वेंटी, प्लांट का अंदर ट्वेंटी स्पीड से कोई आ, आ, मतलब ट्रेलर हो क्रेन हो, मतलब ओवर स्पीड नहीं होना चाहिए। स्पीड लिमिट हमेशा चेक कीजिए, ठीक है। इस छोटा छोटा चीज़ को अगर आप ध्यान देंगे तो बड़ा बड़ा खतरा टल सकता है। डैमेज टूल एंड स्टॉकल्स का कभी यूज नहीं करना है, ठीक है। और सिग्नलिंग प्रॉपर तरीका से देना है। जो भी ग्राउंड कंडीशन है, ग्राउंड कंडीशन को थोड़ा चेक कर लेना है, वो मतलब लेवल है कि नहीं है। उसके बाद ओवर मतलब जो भी पावर लाइन्स है, ओवरहेड पावर लाइन्स है कि नहीं वो चेक करना है। उसके बाद जो क्रेन का उसका मैकेनिकल फिटनेस है कि नहीं वो चेक करना है, ठीक है। हम्म ये थोड़ा थोड़ा चीज़ को हम मतलब ध्यान देंगे तो मतलब हमारे लिए फ़ायदा है, है कि नहीं। और जैसे ही कोई भी हाइड्रा या क्रेन यूज हो रहा है, उससे पहले उसका देखिए फ्रंट हॉर्न काम कर रहा है कि नहीं, बैक हॉर्न काम कर रहा है कि नहीं, उसका हाइड्रोलिक प्रेशर सही है कि नहीं है, उसका चक्का में जो व्हील है व्हील में प्रेशर सही है कि नहीं है। ये एक्टिविटी लोडिंग एक्टिविटी होने से पहले चेक कीजिए। ऐसा नहीं एक साइड पे ज़्यादा प्रेशर है, एक साइड पे कम प्रेशर है और मटेरियल लिफ्टिंग कर रहा है, उस टाइम डैमेज हो सकता है। जो साइड का कम प्रेशर है वो साइड का डैमेज हो सकता है, और मतलब हाइड्रा या क्रेन कोलैप्स कर सकता है, पलटी कर सकता है, कुछ भी हो सकता है। पहले वो सब चेक कीजिए, थोड़ा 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 चीज़ जो छोटी छोटी चीज़ है। और कोई भी कहाँ पे भी एक्टिविटी हो पहले इंश्योर कीजिए वहाँ पे वर्क परमिट लिया है कि नहीं है, ठीक है। वर्क परमिट मोस्ट इम्पोर्टेंट। उसके बाद जो भी हाइड्रा यूज हो रहा है, टूल्स एंड tackles यूज हो रहा है, उसका third party certificate, third party inspection certificate TPI, वो वैलिड टीपीआई होना चाहिए, ठीक है। जो भी रिगर कहाँ पे भी Rigging कर रहा है तो उनका पास रिगर पास होना चाहिए, और हाइड्रा operator जो भी operator है यहाँ पे operator pass होना चाहिए। जिसका पास नहीं है तो वीकली वन टाइम Rigging और operator के लिए कवच पे ट्रेनिंग दिया जाता है, वहाँ पे जाके ट्रेनिंग लीजिए और अपना अपना पास कलेक्ट कीजिए, ठीक है। विदाउट पास पे कोई operator Operating नहीं करेगा और कोई भी यहाँ पे रिगर है Rigging नहीं करेगा। समझ में आ गया? पहले ज्ञान ज्ञान लीजिए कैसे साइट पे Rigging करना है, कौन सा चीज़ किस लिए यूज होता है, टीपीआई क्या है, कौन सा सीलिंग कहाँ यूज करना है, कैसे यूज करना है, ये डिटेल्स ज्ञान दिया जाता है रिगर का जो ट्रेनिंग होता है उसमें, ठीक है। अपना यहाँ पे रिगर एक्सपर्ट जो प्लांट पे है वो वीकली वन टाइम मंगलवार को मंगलवार तीन बजे कवच पे चला जाना, वहाँ पे ट्रेनिंग होता है आप लोगों का।
और operator का operator का भी होता है, operator का बुधवार को तीन बजे, ठीक है। कोई भी बिना पास पे इधर अगर दिखा तो सीरियसली एक्शन लिया जाएगा उसके अगेंस्ट। और कोई भी क्रेन यूज कर रहा हो पहले उसका कंडीशन चेक करो, ऐसा नहीं सीधा लेके चले गए साइड पे और देखा कुछ प्रॉब्लम आ रहा है और बोले कि ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है। कुछ भी प्रॉब्लम है तो जिम्मेदारी तुम्हारा है, ठीक है। और कोई भी कहाँ पे हैवी मटेरियल है, चढ़ने मतलब उसको लिफ्टिंग करना है या शिफ्टिंग करना है या पोजीशन चेंज करना है तो पहले वहाँ पे जो भी आदमी है, अगर वहाँ पे भीड़ लगा हो तो भीड़ को साइड कीजिए और अनऑथराइज्ड पर्सन वहाँ पे आना जाना नहीं चाहिए, ठीक है। और कोई भी लोड अनलोड एक्टिविटी होने से पहले पावर लाइन्स अगर है, पावर लाइन्स को क्लियर कीजिए, ठीक है ना। खबर कीजिए ये पावर लाइन्स यहाँ पे सप्लाई है तो जिस टाइम एक्टिविटी रहेगा और लोडिंग अनलोडिंग एक्टिविटी रहेगा उस टाइम उसको पावर ऑफ किया जाएगा या शट डाउन किया जाएगा, जैसे भी व्यवस्था बनेगा लोटो लोटो परमिट लिया जाएगा वहाँ पे, ठीक है। और जो भी लोड कर रहे हो वो ओवरलोड नहीं होना चाहिए। और लोड करने के बाद कोई भी ट्रेलर पे लोड किया तो साइड पे साइड पोस्ट डालिए और सिक्योरली तरीका से डालिए। और लोडिंग होने के बाद सिक्योरली तरीका से उसको बांधिए, साइड पे पोस्ट दे के अच्छा से बांधिए ताकि मूवमेंट होने के टाइम कुछ भी मटेरियल ट्रेलर से नीचे कोलैप्स ना हो, साइड पे कोलैप्स ना हो। छोटी छोटी मिस्टेक के लिए, हमारे मिस्टेक के लिए और दूसरे को नुकसान पहुंच जाएगा नहीं तो, ठीक है। जो भी अनऑथराइज पर्सन रहेगा जिसको वहाँ पे कुछ काम नहीं है वो वहाँ पे नहीं रहना चाहिए। सुपरवाइजर लोग ये ध्यान देने का, जो भी वहाँ पे जिसका भी बंदा का काम नहीं हो देखने के लिए वहाँ पे कोई खड़ा नहीं होना चाहिए। और ओवरलोड को हमेशा हमेशा के लिए बोलता हूँ, ओवरलोड गाड़ी में कभी नहीं होना चाहिए। आप लोग दो बार का दो बार जाने के सोच रहे हो, इस, मतलब दो बार जाना पड़ेगा इसीलिए एक बार डाल के ले आओ। अरे दो बार जाओ कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सिक्योरली तरीका से आना चाहिए वो। ऐसा नहीं दो बार का माल एक बार ले आया और कुछ इंसिडेंट हो गया, इंजरी हो गया, तो ये किस काम का है, ठीक है। हम्म, कोई भी ड्राइवर operator है वो लिमिट स्पीड का फॉलो कीजिए, बहुत हाई स्पीड में चल रहा है गाड़ी अभी, ठीक है। और ख़ास करके फिर से बता रहा हूँ, जो भी रिगर लोगों का रिगर पास नहीं है रिगर पास लीजिए, operator का operator pass नहीं है operator pass लीजिए, ठीक है। और जिसका टूल्स एंड tackles का TPI नहीं है, third party inspection valid certificate होना चाहिए, valid TPI certificate tools and tackles and crane सबका होना चाहिए। उसके बाद मंथली कलर कोडिंग एक बार होता है, हर चीज़ में कलर कोडिंग करना चाहिए। जो भी टूल्स एंड tackles है, क्रेन का भी टूल्स कलर कोडिंग मंथली जो होता है, मंथली कलर कोडिंग के हिसाब से वो कलर कोडिंग होगा। और आपका टूल्स एंड tackles, सारे टूल्स एंड tackles का भी कलर कोडिंग होना चाहिए, ठीक है।
हाँ, और कोई भी चीज़ मतलब एक जगह से दूसरा जगह जा रहा है, कोई भी मटेरियल शिफ्टिंग हो रहा है क्रेन के थ्रू या हाइड्रा के थ्रू, उसमें सिग्नल मैन और flag man must be deployed. वहाँ पे फ्लैग मैन और सिग्नल मैन होना ही होना है। बिना सिग्नल मैन, बिना फ्लैग मैन में क्रेन में मटेरियल या जो शिफ्टिंग एक्टिविटी है वो नहीं हो पाएगा। ठीक है, क्लियरली बता रहा हूँ, कोई भी, भी कहाँ पे भी मटेरियल लेके जा रहे हो या लेके आ रहे हो या शिफ्टिंग कर रहे हो, फ्लैग मैन और सिग्नल मैन मोस्ट इम्पोर्टेंट वहाँ पे होना ज़रूरी है। ठीक है ना। ये छोटा छोटा चीज़ है, आप लोगों को मजाक लग रहा है क्या? हाँ, ये छोटा छोटा चीज़ है।